इस बेजुबान जानवरों की दुनिया में आपका स्वागत है।
शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है, जो अफ्रीका के वुडलैंड्स और सवाना क्षेत्रों में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। कई शारीरिक विशेषताएँ इसे अन्य पक्षियों से पृथक बनाती है। मसलन, पक्षी होने के बावजूद ये उड़ नहीं सकता, इसके तीन पेट होते हैं और पैरों में मात्र दो उंगलियाँ होती है। दुनिया में सबसे बड़ी आँखें शुतुरमुर्ग की होती है और सबसे बड़ा अंडा भी। इसका अंडा इतना मजबूत होता है कि सामान्य वजन का व्यक्ति उस पर आसानी से खड़ा हो सकता है। ये ऐसा पक्षी है जिसे पानी पीने की जरूरत ही नहीं होती और ये अपने पेट में एक से एक दशमलव पाँच किलो तक ककड़ भरकर चलता है। ऐसी कई रोचक तथ्य और जानकारियाँ इस वीडियो में हम आपसे साझा कर रहे हैं, जो दिलचस्प भी हैं और ज्ञानवर्धक भी। आइए जानते हैं शुतुरमुर्ग के बारे में रोचक तथ्य। जंगली शुतुरमुर्ग अफ्रीका के वुडलैंड्स और सवाना क्षेत्रों में पाए जाते हैं। पहले वे एशिया, अफ्रीका और अरब प्रायद्वीप में भी पाए जाते थे, लेकिन अत्यधिक शिकार के कारण उनकी संख्या घटती चली गई। हालाँकि सभी महाद्वीपों के चिड़ियाघरों में शुतुरमुर्ग पाए जाते हैं। 320 पाउंड वजन और 9 फीट तक की ऊंचाई के साथ शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे भारी और सबसे ऊंचा पक्षी है। दुनिया का दूसरा सबसे ऊंचा पक्षी Emu है, जो 6.2 फीट तक ऊंचा होता है। दुनिया का दूसरा सबसे भारी पक्षी कैसोवरी है, जिसका वजन लगभग 200 पाउंड तक होता है। लिहाजा अब आपके मन में एक सवाल होगा, शुतुरमुर्ग उड़ता क्यों नहीं है? पक्षी होने के बावजूद शुतुरमुर्ग उड़ नहीं सकता। ऐसा उसके शरीर के अत्यधिक वजन के कारण है। उसके पंख भी बहुत छोटे होते हैं, जिनका फैलाव लगभग दो मीटर तक होता है। शुतुरमुर्ग को पानी पीने की जरूरत नहीं होती क्योंकि वे अपने द्वारा खाए गए पौधों से पानी प्राप्त कर लेते हैं। हालाँकि जब भी उन्हें पानी का स्रोत मिलता है, वे पानी पी लेते हैं। जंगल में शुतुरमुर्ग औसतन 40 से 45 वर्ष तक जीवित रहते हैं, लेकिन चिड़ियाघर या देखरेख में वे 70 वर्ष की आयु तक जीवित रह सकते हैं। शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे तेज थलचर पक्षी है, जो सामान्यतः 45 मील प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। आवश्यकता पड़ने पर वह 60 मील प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। शुतुरमुर्ग के बारे में कहा जाता है कि खतरा देखकर वे अपना सिर रेत जमीन में दबा लेते हैं। आज हम आपको इसका सच बताने जा रहे हैं। शुतुरमुर्ग के बारे में कहा जाता है कि खतरा देखकर वे अपना सिर रेत जमीन में गड़ा लेते हैं, जो पूरी तरह से गलत है। ऐसा करने पर वे सांस नहीं पाएंगे और उनकी मौत हो जाएगी। शुतुरमुर्ग अंडे देने के लिए जमीन की मिट्टी खोदकर घोंसला बनाते हैं। अक्सर अंडों को पलटने के लिए वे घोंसले में अपना सिर डालते हैं, जो ऐसा दिखता है मानो वे अपना सिर रेत जमीन में गड़ा रहे हैं। जब शुतुरमुर्ग खतरा महसूस करने पर भी भाग नहीं पाते, तो अपना सिर और गर्दन जमीन के समानांतर कर लेट जाते हैं। सिर और गर्दन का हल्का रंग रेत जमीन के रंग से मिल जाने के कारण ऐसा प्रतीत होता है कि उन्होंने अपना सिर रेत जमीन में गड़ा लिया है। नर शुतुरमुर्ग के पंख काले रंग के और पूंछ सफेद रंग की होती हैं। मादा पंख शुतुरमुर्ग के पंख स्लेटी भूरे रंग के होते हैं। शुतुरमुर्ग के गले में अन्य थलचर पक्षियों की तरह भोजन संचय की थैली और पित्ताशय नहीं होता। शुतुरमुर्ग के तीन पेट और असामान्य रूप से लंबी आंत होती है। इस कारण शुतुरमुर्ग द्वारा खाए भोजन को पचने में कम से कम 36 घंटे का समय लगता है। अन्य पक्षियों के विपरीत शुतुरमुर्ग मलमूत्र त्याग करने का मार्ग अलग अलग होता है।
संपूर्ण प्राणी जगत में शुतुरमुर्ग की आँखें सबसे बड़ी होती हैं। इसकी प्रत्येक आंखों का आकार दो इंच यानी कि पाँच सेमी के करीब होता है। शुतुरमुर्ग की आँखें उसके मस्तिष्क की तुलना में काफ़ी बड़ी होती हैं। उसके मस्तिष्क का वजन लगभग 40 ग्राम और आंख का वजन लगभग 60 ग्राम होता है। शुतुरमुर्ग की दृष्टि क्षमता उत्कृष्ट होती है। वे दिन के समय में तीन दशमलव पाँच किलोमीटर दूर के स्थित वस्तु को आसानी से देख सकते हैं। शुतुरमुर्ग की श्रवण शक्ति भी तेज होती है। तेज दृष्टि और श्रवण शक्ति उन्हें शिकारियों से बचने में मदद करती है। अधिकांश पक्षियों के प्रत्येक पैर पर तीन से चार उंगलियाँ होती हैं, लेकिन शुतुरमुर्ग इस मायने में विशिष्ट होते हैं जिनके पैरों में केवल दो उंगलियाँ होती हैं। तम उंगलियाँ का होना शुतुरमुर्ग को तेज दौड़ने में सहायता करता है। शुतुरमुर्ग के अंदर की उंगली में नाखून होते हैं जो खुर के समान मजबूत होते हैं। बाहरी उंगली में नाखून नहीं होते। शुतुरमुर्ग अपने पैरों का इस्तेमाल स्वयं की रक्षा के हथियार के तौर पर भी करते हैं। शुतुरमुर्ग के पैर का एक जोरदार वार शेर को भी मार गिरा सकता है। नर शुतुरमुर्ग को रूस्टर कहा जाता है और मादा शुतुरमुर्ग को हेन कहा जाता है। शुतुरमुर्गों के समूह को फ्लॉक कहा जाता है। एक फ्लॉक में 10 से लेकर 100 तक सदस्य हो सकते हैं। सामान्यतः वे 10 के समूह में रहते हैं। शुतुरमुर्ग जीवन भर प्रजनन करने में सक्षम होते हैं। इनका प्रजनन काल मार्च अप्रैल से सितंबर के प्रारंभ तक रहता है। संभोग के लिए तैयार होने पर नर शुतुरमुर्ग के चोंच और पैर का रंग लाल गुलाबी हो जाता है, वहीं मादा शुतुरमुर्ग के पंखों का रंग चांदी के रंग का हो जाता है। मादा शुतुरमुर्ग साल भर में 40 से 100 अंडे दे सकती हैं। साल भर में वे औसतन 60 अंडे देती है। सभी मादा शुतुरमुर्ग एक सामुदायिक घोंसले में अंडे देती हैं, जिसे डंप नेस्ट कहा जाता है। डंप नेस्ट 30 से 60 सेमी गहरा और 3 मीटर चौड़ा होता है, जिसे नर शुतुरमुर्ग जमीन की मिट्टी खोदकर बनाता है। यह घोंसला एक बार में लगभग 60 अंडों का वजन संभाल सकता है। अंडों को सेने की जिम्मेदारी नर और मादा शुतुरमुर्ग दोनों निभाते हैं। नर रात के समय अंडों को सेते हैं और मादा दिन के समय अंडों को सेती हैं। शुतुरमुर्ग के अंडों से चूजे निकलने में 42 से 46 दिन का समय लगता है। शुतुरमुर्ग का अंडा दुनिया का सबसे बड़ा अंडा होता है, जिसका व्यास 6 इंच और भार 3 पौंड होता है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि शरीर के आकार की तुलना में शुतुरमुर्ग का अंडा दुनिया का सबसे छोटा अंडा भी होता है। शुतुरमुर्ग के अंडे की शेल की मोटाई 2 मिलीमीटर होती है, जो किसी भी अंडे का सबसे मजबूत शेल है। शुतुरमुर्ग का अंडा वर्टिकली 220 किलोग्राम्स और हॉरिजॉन्टली 120 किलोग्राम्स वहन कर सकता है। इसका अर्थ यह है कि आप इस पर खड़े भी हो जाएं तो ये नहीं टूटेगा। शुतुरमुर्ग के अंडे में 2000 कैलोरी होती है, जो एक वयस्क महिला की दैनिक कैलोरी आवश्यकता के बराबर है। शुतुरमुर्ग का एक अंडा 24 मुर्गी के अंडे के बराबर होता है। शुतुरमुर्ग के अंडे को सॉफ्ट बॉयल करने में एक घंटा और हार्ड बॉयल करने में एक दशमलव पाँच घंटे का समय लगता है। शुतुरमुर्ग के आहार में मुख्य रूप से छोटे पेड़ पौधे, बीज, फल फूल शामिल हैं, लेकिन वे कभी कभी सांप, छिपकली, कीड़ों और यहाँ तक कि कृंतकों को भी अपना आहार बना लेते हैं।
भोजन को पचाने के लिए शुतुरमुर्ग कंकड़ और रेत खाते हैं। वे अपने पेट में लगभग एक किलो कंकड़ रेत लेकर चलते हैं, जो उनके लिए दांतों का विकल्प है। वे भोजन को साबुत निगल जाते हैं। ऐसे में कंकड़ रेत भोजन को बेहतर ढंग से तोड़ने और पीसने में मदद करते हैं। दुनिया भर के 50 से ज़्यादा देशों में शुतुरमुर्ग पालन व्यवसाय के रूप में प्रचलित है। शुतुरमुर्ग पालन मुख्य रूप से मांस, अंडों, चमड़ी और पंखों के लिए किया जाता है। शुतुरमुर्ग की चमड़ी से बेस्ट क्वालिटी लेदर बनता है और पंखों का इस्तेमाल फैशन और डेको इंडस्ट्रीज में किया जाता है। शुतुरमुर्ग की चर्बी से लगभग छह लीटर तेल निकलता है, जिसमें ओमेगा तीन, ओमेगा छह सहित नाइन फैटी एसिड पाए जाते हैं, जो बालों, त्वचा, हृदय और नाखूनों के लिए अत्यंत लाभकारी होते हैं। अठारहवीं शताब्दी में उत्तरी अफ्रीका में महिलाओं के फैशन में शुतुरमुर्ग के पंख इतने लोकप्रिय थे कि पूरे उत्तरी अफ्रीका से शुतुरमुर्ग लगभग लुप्त हो गए थे। 1838 में प्रारंभ हुए शुतुरमुर्ग पालन से यह पक्षी पुनर्तः लुप्त होने से बच सका। सोमालिया में माना जाता है कि शुतुरमुर्ग के सेवन से एड्स और डायबिटीज ठीक हो जाती है। अमेरिका के फ्लोरिडा शहर में 19वीं शताब्दी के अंत में शुतुरमुर्ग दौड़ बहुत प्रचलित थी और उसके लिए विशेष मैदान निर्मित किए जाते थे। पर्यटक 50 सेंट का भुगतान कर शुतुरमुर्ग की सवारी किया करते थे। इन दिनों मिनेसोटा के कैंटरबरी पार्क में एक वार्षिक एक्सट्रीम रेस डे का आयोजन किया जाता है, जहां लोग ऊंटों और जेब्रा के साथ शुतुरमुर्गों की दौड़ करवाते हैं। प्राचीन मिस्र में शुतुरमुर्ग सकारात्मकता का प्रतीक माना जाता था। एक कलाकृति में देवता शू को शुतुरमुर्ग के पंखों को पहने हुए और न्याय की देवी मात को उसका सिर पहने हुए दिखाया गया है।